हेलो फ्रेंड्स अभी ऐसा लगता है ले ओफ का जमाना है तो मैं स्टॉक मार्केट का और कॉमर्च स्टूडेंट्स के सीए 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 में और अधर लाइफ स्किल्स क्लासिस की ट्रेनिंग आपको देता हूँ तो बहुत बार स्टूडेंट्स पूछते हैं से ले ओफ के कारण स्टॉक मार्केट प्राइज में क्या फरक पड़ता है अगर ले ओफ इसलिए हो रहा है कि कंपनी की कॉश्ट रिडेक्शन की जा सके अगर कंपनी अपने अनप्रोफिडबल यूनिट्स को बंद करना चाहती है तो डेफिनिटली ले ओफ के कारण कंपनी के शेर पर इस बढ़ती है बहुत सारी कंपनी ले ओफ कर रही है इसमें बड़ी बड़ी कंपनी इंटरनेशनल कंपनी जैसे Amazon हुई जो ले ओफ करना चाहरी है कॉट कॉश्ट कटिंग करने के लिए Facebook का जो पेरेंट कंपनी का नाम है Meta Meta Platform आप देख सकते हैं उन्होंने भी ले ओफ करने की घोशना की है ले ओफ करने की घोशना से उनकी शेर प्राइस बढ़ रही है मतब ये एक positive news है stock market के shareholders लोगों के लिए अगर वो cost cutting होती है तो शेर प्राइस बढ़ेगी क्योंकि profitability बढ़ेगी Meta shares rise after Facebook parent ले ओफ over 11,000 employees as it cuts cost तो आप देख सकते हैं TCS जहांकि बड़ी बड़ी कंपनी ले ओफ कर रही है TCS प्लाइन कर रही है नई job creation की तो इस good news है हमारे इंडियन कंपनी के लिए Cryptocurrency का आपको पताईए बहुत ज़्यादा fall कर गया Cryptocurrency वहां पर भी ले ओफ चल रहा है GA Appliances भी ले ओफ कर रही है US Software Company Salesforce भी ले ओफ कर रही है Robinson भी ले ओफ कर रही है Microsoft जैसी कंपनी ले ओफ कर रही है वह की बहुत बड़ी बात है Baizu का नाम आप सब को पता है वो भी ले ओफ कर रही है Twitter का तो आपको पता ही था Twitter also laying off their employees for cost cutting So Philips भी ले ओफ कर रही है और अलग-अलग जगल lay off हो रहा है But definitely घबराने की जरुत नहीं अगर आप सही knowledge रखते हैं और सही आप talent है तो आप कभी भी इन सब news से नहीं घबराएंगे और I hope आपको stock market का implication पता चल गया इसका इसी तरह से आप अपने knowledge को बढ़ाईए कोई भी news, कोई भी news stock market में कैसे प्रभावित होता है और किस तरह से आप हमेशा updated रह सके इसी तरह से learning के साथ earning को भी जोड़ना है अच्छी learning लेकर earning को पाना है आप इस चैनल को subscribe कर लिजिए ताकि stock market related, career related news आपको हमेशा मिलता रहे हमेशा आप updated रहे Thank you so much